Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. So today we will talk about how to fix not detecting headphones when plugged in problem on your Windows 11. Okay, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. आपने अपने विंडोज़ 11 में हेडफोन को कनेक्ट कर लिया है, बट आपका जो हेडफोन होता है वो कनेक्ट नहीं होता है, ठीक है। उसमें अगर आपको साउंड नहीं आता, कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो आपको इसे ठीक कैसे करना है उसके बारे में बात करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना है, स्टार्ट पे क्लिक करना है, देन आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको सिस्टम पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा ट्रबल शूट पे, ठीक है। आप इस पे क्लिक करिए, रिकमेंडेड ट्रबल शूटर हिस्ट्री पे क्लिक करिएगा। और यहाँ पे अगर कोई भी प्रॉब्लम आए, लाइक आपको हेडफोन की प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पे डिटेक्ट कर लेगा कि प्रॉब्लम आपको आ रही है, और आप सिंपल उस पर फिक्स पे क्लिक करके आप उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड, आप क्या कर सकते हैं, अदर ट्रबल शूटर्स पे क्लिक करिएगा। यहाँ से आपको ऑडियो का ऑप्शन दिखेगा, आप ऑडियो को रन करके यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप, आप अपने पीसी को एक बार अपडेट करिएगा, ठीक है। हाईली चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अगर ये तरीके काम ना करे तो लास्ट में एक ही ऑप्शन बचता है कि आपको सर्च करना होगा रीसेट, ठीक है। तो आपको रीसेट जैसे ही सर्च करना है, यहाँ पे रीसेट दिस पीसी का ऑप्शन आएगा, ठीक है। और एक बार आप लोग रिस्टार्ट नाउ कर लीजिए। रिस्टार्ट नाउ के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती तो आप एक बार पीसी को रीसेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो डेफिनेटली सॉर्ट आउट हो जाएगी, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.